Hello friend, Cloud Computing के course के playlist में आज के वीडियो में हम discuss करने वाले हैं कि What is Provisioning, Resource Provisioning क्या होता है? यानि हमने पिछली वीडियो में Unit 1 में देखा है कि Provisioning क्या होता है और On Demand Provisioning के बारे में हमने वहाँ पर पढ़ा था लेकिन Unit 4 में हम पढ़ने वाले हैं कि Resource Provisioning क्या होता है और Resource Provisioning के Methods क्या होते हैं हम किस तरह से Resource Provisioning को कर सकते हैं आगे हम discuss करने वाले हैं कि Global Exchange आप Cloud Resource कि हम globally अपने Cloud Resource को कैसे Exchange करते हैं ठीक है मतलब कि विद ग्लोबल के अंदर आप कहीं से भी Cloud Service का यूज कर रहे हैं Cloud Resource का यूज कर रहे हैं तो कैसे हो पा रहा है यह सारी चीजे देखने वाले उससे related उसका ब्लॉग डाइग्राम देखेंगे और लाश्ट में हम discuss करेंगी कि benefit of the Global Exchange आप Cloud Resource की आखिर जो Global हम Cloud Resource को Exchange कर रहे हैं उसके क्या फाइदे हैं वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा और हाँ अगर आप Cloud Computing course की PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर इस PPT को डाउनलोड करना चाहते हैं तो description में लिंक है आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके कोई भी query हो या फिर आप comment box में comment कर सकते हैं या फिर इस mail ID से मुझे contact कर सकते हैं अब आगर हम बात करें कि resource provisioning होता क्या है जो कि वीडियो के हमारे पहले topic है कि resource provisioning तो resource provisioning एक तरह का ऐसा process है जिसके अंदर हम क्या करते हैं resource को जो computing resource है उसको assign करते हैं manage करते हैं like virtual machine storage हो गया networking हो गया element of the computing cloud applications हो गया इन सारी चीजों को मतलब कि resource provisioning एक तरह का ऐसा process है जिसके अंदर हम computing resource को assign करते हैं और manage करते हैं और किसको assign और manage करते हैं किसी virtual machine को या फिर virtual storage को या फिर networking elements को जो कि cloud application के अंदर use किया जाता है तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि resource provisioning होता क्या है resource provisioning का मतलब होता है कि कि किसी भी machines को resource allocate करना assign करना और उसको manage करना अब बात आती है कि resource provisioning involved कितने steps में करता है का तो resource provisioning जो करता है four steps को follow करता है सबसे पहले हम क्या करते है resource को request करते हैं उसके बाद resource allocation करते है resource को monitor करते है और auto scaling होती है इसके बारे हम थोड़ा सा deep देख लेते हैं कि resource जो हमारा resource request तो resource request के अंदर क्या करते है कि जब when an application need resource जब किसी application को need होती है resource की तो it ask to cloud management system for them तो यह क्या करता है cloud management system से पूछता है क्या request है request मतलब कि आपके पास resource है हमें need है resource को use करने की application क्या होता है application layer एक ऐसी layer होती है जिस पे user क्या करता है अपने task को perform करता है अब अगर अप्लेकेशन को रिसोर्स की नीट होगी तो क्या करेगा? cloud management system से पूछेगा और कि आपके पास request है? मतलब resource available है उसके बाद क्या होता है? Resource का allocation होता है resource allocation में क्या होता है? कि जो भी system होता cloud management system वो चेकख करेगा request को और given करेगा necessary resource for the food मतलब different type जो भी आपको resource की need होगी वो resource आपको allocate करेगा अब बात आती है कि resource को monitor हम कैसे करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो भी हमारा cloud management system होता है वो क्या करता है कि एक देखता है resource को कि आप कितना resource को use कर रहे हैं और कितना resource अभी आपके पास बचाया तो रुखा पर resource monitoring हो गई auto scaling होता है कि मतलब जैसे आपकी demand बढ़ती है कि आपको और भी resource की need पड़ेगी आप जैसे ये मतलब आपको allocate हमने कर दिया कि इतना resource आपको use करना है ठीक है हमने allocate कर दिया अब अगर आप इस resource को use कर रहे है और ये resource monitoring के थुरू monitor किया जता है कि आपने कितना resource को use कि और कितना resource बचा है और जैसे हां पे पता चलता है कि नहीं आप resource पूरा use कर लिए आपको on need है resource की तो हां पे क्या होता है कि resource automatic scale हो जाता है तो कहरा कि when demand changes the system can automatically adjust the resource to the match it तो resource क्या करता है कि automatic scale हो जाता है अब बात आती ही examples की, अगर हम examples की बात करें कि resource provisioning की, तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि कोई social media platform है, तो social media platform जैसे हम just like ले सकते हैं, facebook है, instagram है, tutor है, बहुत सारी applications है, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं, उसमें जो traffic होती है during peak hours होती, जैसे अगर हम बात कर ले weekends होता है, या फिर evening time होता है, तो उसमें क्या होता है, कि traffic सबसे ज़्यादा होता है, तो उसमें क्या होता है, कि ज़्यादा ज़्यादा जब number आप users ज़्यादा आएंगे, तो आपको resource की ज़रूरत भी ज़्यादा पड़ेगे, तो वहां पर क्या होता है कि resource provisioning का use किया जाता है जो कि automatic क्या कर देता है कि automatic resource को scale कर देता है मतलब extra जब number आप users जादा आते हैं जैसे weekends हो गया या फिर evening time हो गया जो peak time होती मतलब ऐसा time जहां पर users जादा social media का use करता है तो वहां पर क्या करता है कि automatic extra virtual machine allocate हो जाती है more storage and network capacity के साथ तो यहां पर क्या कर रहा है कि जो भी automatically deploying हो जाती extra virtual machine and allocate हो जाता है more storage and network capacity during जब off होता है peak time मतलब जब peak hours क्या होता है off होता है तो automatic scale down हो जाता है मतलब सारे जो भी resource allocate थे machine थी हो क्या हो जाती है automatic अपनी जगया पर आ जाती ही मतलब जितना use होता है उतना use जाता है जिससे क्या होता कि resource का wastage नहीं होता हम उसको prevent कर लेते हैं अब बात करता है कि डाइग्राम डाइग्राम में अगर हम बात करें तो कहरा है कि जो भी resource provisioning layer होती है मैनेस करती है resource pool को ठीक है अब यहां दोको resource provisioning हो गए resource pool हो गया resource pool के अंदर हमारा क्या आ जाएगा वियम आ गया यानि virtual machine हो गई virtual machine को हम storage है network है इस सारी चीज़े हम क्या करते है resource provisioning किसी भी application को provide करने का काम करते है यहां पर क्या होता है कि जो भी dynamic चीज़े होती है allocate होता resource based on application need and policy तो application की need क्या है उस हिसाब से हम क्या करते है कि सारी चीज़ों को allocate करते है जैसे हमारा virtual machine, storage, network, resource इन सारी चीज़ों को allocate करने का काम करते है अर्चिस्ट करते है resource को allocation and response करते है changing demand कि क्या आखिर तुम्हारा demand उस हिसाब से हम क्या करते है resource को allocate करने का काम करते है अगर भात करें resource provisioning के methods क्या होता है there骨 को हम की तर है तो बहुत सारे सर्वरल मेνहाद के रखा है की manual provisioning होगाई मैनुब्स क्या क्या होगा tutto het based provisioning है auto scaling provisioning है और policy based provisioning है dynamic provisioning तो इनके बारे में देख लेते हैं कि जो भी provisioning है common types की resource provisioning उसके बारे में क्या कहना है तो अगर बात करें सबसे पहले manual provisioning की manual provisioning क्या होती कि जब people किसी resource को manually assign करता है based on what the application need कि application की need क्या है और हमने manually उस चीज को ले लिया ठीक है जैसे suppose that अगर हम बात करें किसी example की आप market में गए आपको किसी चीज की need है suppose that आप घर में कोई काम करवा रहे हैं तो आपको need है आप कुद उस task को perform करना चाहते तो आपको manually आपने क्या क्या इतना चीज हमें दे दो ठीक है दुपानदार से आपने बोला कि मुझे इतना number आप पीस इतनी चीज़ दे दूँ तो वहां पर क्या होगा कि manual जब resource क्या होता कि manually assign किया जाता है कि आपके application की need क्या है तो उसे manual provisioning बोलते है अब script based provisioning क्या होता है यहां पी क्या होता है कि जो भी script are used to automated and process and assign resource in the specific way यहां पी क्या होता है कि यह पहले सी script based बनी होती है कि आपको जब resource की need होगी तो हम इतना resource आपको allocate कर देंगे मतलब सारी चीज़ पहले सी script में बना के रखी होती है कि आगर आपको resource की need पड़ेगी तो हम आपको यह चीज़ पकड़ा जेंगी ठीक है उसके बाद template based provisioning होती है template based provisioning के अंदर क्या होता है कि predefined templates होते हैं और images होते हैं जो use किये जाते है quickly create standard resource ठीक है मतलब ऐसे template पहले से बना के रखे जिसमें आप क्या कर सकते हैं उसको direct quickly standard resource को क्या कर सकते हैं यूज कर सकते हैं suppose जैसे आप बात कर ले कि कि किसी भी templates की जैसे resume template होता आप क्या करते हैं simply जाते उस पर अपना data बस सारे data को change कर रहें तो यह तरह से template बना है सिर्फ आपको क्या करना उसको use करना तो असान होता है हमारे लिए उसके बाद होता auto scaling provisioning auto scaling provisioning में क्या होता कि भाई जैसे resource की demand बढ़ेगी उस हिसाब से automatically resource क्या हो जाएगा adjust हो जाएगा आपकी need के हिसाब से ठीक है उसके बाद policy-based provisioning policy-based provisioning के अंदर क्या होता कि जो भी decision about the resource allocation are based on the rule about the thinking like cost and performance ठीक है तो कुछ policies होती है resource-based की decision कि बेस पे लेना चाहिए ठीक है यह सारी चाहिए आप जब cloud computing के resource को purchase करते तो उस समय जो dumb sign policies होती हार cloud service provider की तो उस पे बेस पे यह work करने का काम करता है उसके बाद dynamic provisioning होती dynamic provisioning के अंदर resource are assigned होता है ठीक है spot as needed जैसे आपको spot पे needed होगी उस हिसाब से हम तुरत आपको resource allocate करेंगे which is helpful for the thing things like app that's don't need to lot of resource all time just app भाही कुछ तरह के ऐसे आप होते हैं जिनको using का use करते मतलब जैसे हमें जरूरत पड़ेंगे हम वैसे तुमसे resource मान लेंगे और उस resource को use कर लेंगे और जैसे काम कतम उस resource को हम क्या करेंगे छोड़ देंगे तो यह सारी चीजी होगा अब बात आती है global exchange cloud resource कि हम जो cloud resource है उसको globally कैसे exchange करते हैं मतलब एक जो भी हमारी service है cloud service है इसको global वाया global हम access कर सकते तो कैसे access कर सकते तो जो कह रहा है कि global access है cloud resource means connecting different cloud providers together इसका मतलब होता है कि जो भी cloud exchange of the cloud resource है इसका मतलब है कि हम different तरह के cloud provider को एक साथ जोडने का काम कर रहे है और जो क्या करेंगे अपने resource को share करेंगे और एक साथ काम करेंगे जैसे इसमें कुछ key concept है जैसे फ्रेडेशन, data mobility, application probability और interoperability है ठीक है तो यह सारी चाहिए इनके बारे में हम देख लेते हैं जैसे फ्रेडेशन में क्या होगा कि cloud provide link up to the share resource while still having their own rules जो फ्रेडेशन के अंदर क्या होता है कि हमने अभी पिसली वीडियो में देखा था कि इसमें क्या होता कि multiple cloud service provider क्या होते कि एक साथ मिलके अपने resource को एक inter cloud resource पे share करते है ठीक है तो वहां से क्या करते है कि एक दूसरे से दूसरे से जुड़े होते जीतने भी cloud providers होते एक दूसरे के साथ जोड़े होते हैं अपने resource को share करते हैं ठीक है इसके अंदर क्या होती है कि cloud एक दूसरे साथ काम करता है लेकिन एक दूसरे के system को भी समझता है कि कौन सा system किस तरह से perform कर रहा है दूसरे जो भी cloud service provider होते हैं उनकी चीजों को समझता है data mobility के मतलब data can move easily between the different cloud without any issue data क्या होता कि यह cloud से दूसरे cloud में आसानी से switch हो जाता है मतलब switch हो जाता है बीना किसी दिक्कत के यह चीज होई application portability की अगर हम बात करते हैं पर क्या करना है कि application can work on any of the connected cloud without अब जो हमारा application है जिस service का हम use कर रहे हैं वो matter नहीं करता कि किस cloud से जुड़ा है ठीक है matter नहीं करता है कि जो भी cloud होते हैं सारे cloud अपस में interconnected होते हैं तो अब क्या कर रहा है कि जो भी application करता है work on any connected वो किसी भी cloud से connect होके अपने task को perform कर सकता है without needing to be change ठीक है बिना इसको change कि हमें जरूरत नहीं पड़ेगी नहीं हम cloud जैसे यहां पर हम बात करें cloud A है cloud B cloud C अब हम cloud A से switch करें cloud B पर वो automatic सारी चीजे perform हो जाती यह सारे एक दूसरे में interconnected होते हैं अब उसके बाद example scenario के अगर हम बात करें यहां पर तो कह रहा है कि इमेजिक कोई company है जो offer करती online app globally ठीक है कोई ऐसी company है कोई ऐसा application है जो globally run हो रहा है ठीक है अब अगर बात करें फेंदियर यह lot of people using the app by simple सी बात है जब अगर कोई application globally work कर रहा है तो उसमें यूज करने वाले नमबरा परसन भी बहुँछ जादा होगे app in one area the cloud system can automatically get more resource from nearby resource provider अब क्या होता है कि जो भी resource use कर रहे resource जो भी people है people using करेगा जब app को एक area में तो वहां पे जो cloud service होगा जो cloud system होगा वह automatic क्या करेगा get कर लेगा more resource from the nearby cloud service provider जो भी cloud service provider पास में होगा वहां से क्या करेगा वह ज्यादा से ज्यादा resource को ले लेगा और handle करेगा extra work को जो भी work होगा they help keep the app running well ठीक है आप असानी से रन हो सके और भी people using the kept cost down and company suppose that अगर हम बात करें है कि जैसे कोई company application मालो whatsapp globally use किया जाता है अब अगर कोई ऐसा person है जो ठीक है कहीं other locations use कर रहा है तो जरूरी नहीं है कि अगर हम इंडिया के हैं तो इंडिया के ही cloud service provider का use करें अगर हम जाके USA में इसका यूज कर रहें तो USA से जो nearest है वहां का cloud service provider होगा वह data जो fetch करने का काम करेगा वहां से data को लेगा ठीक है और हमारे चीजों को balance करने का काम करेगा अब diagram के अगर हम बात करें यहां पर जो भी cloud global cloud exchange link होता है multiple cloud provider जैसे यहां पर हम बात करें applications किस से जुड़ा होता है cloud provider 123 मतलब जितने भी number आप cloud provider होगे सबसे जुड़ा होगा वहां पर क्या होगा यह सारी चीजे जुड़ी होते है global cloud exchange से और जो global cloud exchange होता है वो क्या होता data replication से जुड़ा होता है मतलब हम data को replicate करके हर एक cloud service provider के पास पहुचाने का काम करते हैं ठीक है I hope कि आपको समझगा होगा अब अगर हम बात करें कि benefits आखिर क्या फाइदा है इसको use करने की जो global exchange आप cloud resource से इसकी क्या फाइदा है तो better safety and backup मिल जाता है better safety and backup का मतलब जो data replicate होता है ठीक है अब अगर आ the system is less likely to break ठीक है इस system कम break होता है and it is dust and it kept going ठीक दो better safety आपको मिल जाती है backup मिल जाती है can grow and change हम आसानी से क्या कर सकते है system को आसानी से handle कर सकते है more work and less work के लिए without needing to be changed बीना change किया हम क्या कर सकते है छोटा काम है तब भी perform कर सकते है बड़ा काम है तब भी perform कर सकते है cost less होती है the company does not need to pay as much to keep app running well अब आपका अभी इंडिया में application चला है कल की USA में चला है तो ऐसा नहीं कि company आप से charge करेगे कि आप अभी इंडिया में चला रहे थे तो आपको कम cost पे करना था लेकिन आपका application USA में भी चला है तो आपको ज्यादा cost पे करना पड़ेगा cost आपको उसी चीज क पे करने पड़ेगा जीतना आप resource का यूज करेंगे मतलब जीतना आप resource का यूज करेंगे उतना आपको payment करना पड़ेगा ऐसा नहीं है लोकेशन के बेस्ट पे global exchange से कोई matter नहीं करता उसके बाद work faster for people simple सी बात है कि work faster ज्यादा तेज हो जाएगा तेज कैसे हो जाएगा कि आप अभी इस लोकेशन पर यूज करें इस लोकेशन पर हर एक लोकेशन पर क्या है कि cloud service available है तो अगर आप एक hardware को build करते तो server होता वो server क्या होता particular या फिर आपकी service जहां जहां चलती हो हमां आपको server build करना पड़ता तो cloud service के help से यह आपको फायदा मिलता कि आप किसी भी location पर हो आप अपनी task को असानी से fast कर सकते उसके बढ़ data is safe जो भी information होती people की put into the app always safe and easy to get to भाई जो भी हमारा data हो safe है ठीक है और हम उस उसको जब चाहे तब उस data का access कर सकते है no need to change the app हां में कोई change जरूरत नहीं पड़ती कि हम data app को change करें the app can work on any of the connected cloud without needing to change तो भाई जो app है वो किसी भी cloud के साथ ठीक है switch हो जाएगा जिसकी जरूरत जो भी nearest location होगा उसके switch होगे काम करेगा लेकिर हमें इसको जरूरत नहीं पड़ेगी कि हम अपने task को perform करने के लिए हम cloud को change करें तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि चीज़े किस तरह से होती है और क्या होती है तो अगर आज के वीड अपलोड कर सकते हैं thanks for watching the video thank you bye bye guys